Hello guys, welcome back to PC Wale YouTube channel. And आप में से कई लोग बोल रहे थे ना budget cpus नहीं आ रहे भैया, AMD ने जो है वो ryzen 5 5600X release कर दिया, लेकिन कोई ryzen 5 नॉन एक्स वाला नहीं है, कोई ryzen 3 रिलीज नहीं करा। तो हम लोगों के बजट गेमर जो हम लोग हैं उनका क्या होगा, हमारे budget cpus कब आएंगे, हम लोग कौन सा CPU लें। कोई बोल रहा है मैं APU पे बिल्ड कर लूँ भैया कि ना करूँ, कोई बोल रहा है मैं पुरानी जनरेशन का ryzen 5 ले लूँ ना लूँ। तो यहाँ पे देखो budget cpus की नई न्यूज़ निकल के आई है ना। इससे पहले कि मैं तुम्हें इन सब चीज़ों के बारे में बताऊँ, इन budget cpus के बारे में बताऊँ, जाकर डिस्क्रिप्शन में amazon का लिंक है, वहाँ से कुछ भी शॉपिंग करो यार, MOUSE पैड, MOUSE, KEYBORD, फलाना फलाना, CABINET, SSD, जाके कुछ लो यार, चैनल को सपोर्ट करो बेसिकली मेरा कहने का मतलब ये है। बढ़ते हैं वीडियो में आगे। तो यहाँ पे सीन क्या हुआ है कि जो तुम्हारे कोमाची लीकर हैं Twitter पे, उन्होंने USB IF database से जो है वो यहाँ पे जो तुम्हारे कुछ स्क्रीनशॉट्स या कुछ फोटोज हैं वो शेयर करी है, और इसके अंदर साफ साफ ये पता चल रहा है कि AMD ने नए cpus यहाँ पे कुछ मे भी प्लान कर रहा हूँ रिलीज करने का, जिनके की नाम है, पहली बात तो जो सबसे बजट गेमर्स हैं उनके लिए Athlon, Athlon यहाँ पे CPU आया है 4100GE नाम से। फिर उसके बाद जो थोड़े मिड रेंज गेमर्स हैं उनके लिए ryzen 5 4500, तुम्हें याद है एक ryzen 5 3500 नाम का CPU था, फिर 3600 था, तो अब एक 4500 हो सकता है जो कि तुम्हारा 3500 का अपडेटेड वर्जन हो। और फिर तुम्हारा एक CPU जो कि थोड़े मिड रेंज गेमर है ryzen 5 और Athlon के बीच में आने वाले, उनके लिए ryzen 3 4100, ठीक है। ryzen 3 3100 आपको याद है, 3300X आपको याद है, तो यहाँ पे 4100 जो ryzen 3 4100 है उस CPU की यहाँ पे बात हो रही है। नाउ बात करते हैं ये कौन से आर्किटेक्चर पे बेस्ड होने वाले हैं, इनके अंदर नंबर ऑफ कोर्स कितने होने वाले हैं और प्राइसिंग का क्या सीन होगा, कब अवेलेबिलिटी होगी इनकी, इनके ऊपर बात कर लेते हैं। तो देखो सबसे पहले बात करते हैं ryzen 5 4500 की। तो ये देखो तुम्हें पता है 3500 जो CPU था वो 6 कोर का CPU था, यह भी 6 कोर का CPU है, इसके अंदर कोई साइमल्टेनियस मल्टी थ्रेडिंग या फिर हाइपर थ्रेडिंग जैसा कोई है नहीं, तो 6 कोर 6 थ्रेड ही है, ठीक है। और इसकी जो है वो तुम्हें 65 वॉट की TDP के अंदर ये देखने को मिलने वाला है। और जो तुम्हारा ryzen 3 4100 है जो कि 3100 की जगह पे देखने को मिलेगा, वो 4 कोर 8 थ्रेड का है, इसके अंदर तुम्हें हाइपर थ्रेडिंग देखने को मिलेगी। तो ये जो एकदम एंट्री लेवल वाले बंदे हैं ना उनके लिए CPU बहुत अमेजिंग होने वाला है। अगर ये अच्छी प्राइस पे आता है, अच्छे स्पेक्स पे आता है, तो ये काफी अमेजिंग होने वाला है आपके लिए। Because ryzen 3 3100 और ryzen 3 3300X कितने सक्सेसफुल CPU थे, काफी लोगों ने उनको बाय करा, वो आप लोग जानते ही हो, मेरे से बेटर जानते हो क्योंकि आप में से कई लोगों ने खरीदे भी हैं वो। तो उनके लिए जो है वो ये काफी अच्छा ऑप्शन होने वाला है, जिसको कि एकदम entry level gaming PC build करना है यार, जिसको कि मतलब बोलते हैं ना एकदम लो सेटिंग्स पे गेम खेलनी है, बस खेलनी है चल जाए, है ना। या फिर बाद में हो सकता है वो कोई एक मिड रेंज का, मिड रेंज भी नहीं बोलूंगा मैं, एकदम लो एंड का ग्राफिक कार्ड इसके अंदर लगाए, तो उस बंदे के लिए यहाँ पे Athlon gold है, ठीक है। वो हो सकता है इसके अंदर 3050 या फिर इस टाइप का कोई कार्ड मिड रेंज का, या फिर मैं बोलूंगा थोड़ा लो एंड वाला कार्ड ये लगाए, ठीक है। तो Athlon gold जो 4100GE है, ये 4 कोर का CPU है, 4 थ्रेड्स हैं, इसके अंदर हाइपर थ्रेडिंग नहीं मिलेगी आपको, और इसके अंदर सिर्फ 35 वॉट की TDP है और वेगा 3 ग्राफिक्स इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाला है। तो हाँ, आप इसके अंदर एक ग्राफिक कार्ड ऐड कर पाओगे बाद में, लेकिन ज़्यादा हाई लेवल का नहीं कर पाओगे, तो ये वो है। नाउ ये जो सारे के सारे cpus मैंने तुम्हें बोले, सारे के सारे Zen 2 आर्किटेक्चर पे बेस्ड होने वाले हैं। Zen 3 पे अनफॉर्चुनेटली ये बेस्ड नहीं होने वाले, क्योंकि अगर Zen 3 पे बेस्ड होते तो इनका नाम 5000 सीरीज के अंदर आता, लेकिन ये Zen 2 पर ही बेस्ड है।
और दूसरी चीज़ जो है तुम्हें यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान में रखनी है कि ये जो है क्योंकि जेन टू पर बेस्ड है तो ये जो तुम्हारे पुराने cpus थे उन्हीं का रिफ्रेश वर्जन है, तो क्लॉक स्पीड्स वगैरह इनकी नहीं बताई है यहाँ पे। तो अगेन क्लॉक स्पीड्स होपफुली इसके अंदर ज़्यादा होगी और तुम्हें कुछ इंप्रूवमेंट्स देखने को मिलेंगे बिकॉज क्लॉक स्पीड ज़्यादा है, हो सकता है इनका ओवरक्लॉकिंग पोटेंशियल अच्छा खासा हो, ठीक है, वो सब हमको फ्यूचर में देखने को मिलेगा जब ये आएंगे। प्राइसिंग का देखो अभी कोई अपडेट नहीं है, बिकॉज प्राइसिंग तो तभी पता चलती है जब नया लॉन्च होता है, जब AMD रिलीज करेगा तभी पता चलेगी। लेकिन अगेन क्योंकि लो एंड cpus हैं, रिफ्रेश निकाल रहे हैं, तो हम होप, होप कर सकते हैं कि हमारे बजट के अंदर इनमें से कोई ना कोई एक CPU तो पड़ेगा ही पड़ेगा, है ना। और तीसरी चीज़ इसके अंदर देखो सबसे पहले ध्यान में रखने वाली ये है, वो ये कि हो सकता है ये जो cpus हो ये O E M only cpus हो, मतलब कि ये DIY मार्केट में ना लॉन्च हो। बट तुम जानते हो कि जो तुम्हारा 4650G है और 4350G जैसे cpus हैं, ये भी O E M only cpus हैं, ये भी सिर्फ, अ, OEM के लिए लॉन्च हुए थे, ये DIY के लिए नहीं आए थे, लेकिन ये फिर भी बिक रहे हैं मार्केट में। तो ये OEM only हो या ना हो, या ये DIY कंज्यूमर यानी हमारे लिए आए ना आए, वी डोंट नो, अभी के लिए कुछ कंफर्म नहीं है। बट अगर ये OEM only होते भी हैं तो भी चांसेस हैं कि ये तुम्हारे आ जाएंगे मार्केट में सेल होने के लिए। और Athlon के पीछे मुझे लगता है Athlon और ryzen 3 4100 के ज़्यादा फैंस यहाँ पे मेरे को देखने को मिलने वाले हैं, बिकॉज बजट जो एंट्री लेवल के जो बंदे हैं ना, जिनको, जिनको एनवीडिया के 3050, 1650 सुपर इस टाइप के गेमिंग pc बिल्ड्स करने हैं, उनके लिए तुम्हारा जो 4100 है, Athlon या फिर ryzen 3 4100 जो तुम्हारा cpus है, ये तुम्हारे उन लोगों के लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर इसके अंदर तुम्हें अच्छी परफॉर्मेंस और अच्छा फीचर सेट जो है वो देखने को मिलता है। तो आप में से कितने लोग जो है वो इस 4100 ryzen 3 और 4100GE Athlon में जो है वो इंटरेस्टेड हो, वो जो है वो कमेंट सेक्शन में बताओ, और कितने लोग वेट कर रहे हो। कोई रिलीज डेट वगैरह भी बताई नहीं है, फर्स्ट टाइम, अ, जो है वो स्पॉट हुए हैं, तो वो चीज़ है। और बाकी अगेन तुम लोग का pc बिल्ड करने के ऊपर क्या थॉट्स हैं, कब तुम बजट बना के अपना बैठे हो कि कौन से साल में तुम pc बिल्ड करोगे, इसी साल करोगे एंड में या अगले साल करोगे, वो जो है वो कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ ताकि मुझे थोड़ा पता चले आप लोग के दिमाग में क्या चल रहा है। बाकी उम्मीद है तुमको वीडियो पसंद आएगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद भाई, टेक केयर गाइस।